परिचय स्वस्थ हूँ हाँ लेकिन केवल रोगों से मुक्त होने का ही ए मतलब नहीं है कि तुम पूरी तरह से स्वस्थ हो तुम्हारा क्या मतलब है मैं कहना चाहती हूँ कि स्वास्थे और रोग अन्तरसंबंधित है लेकिन व्यक्ति के स्वास्थ का निर्धारंड करने वाले कुछ अन्यकारक भी है मैं तुम्हें इस बारे में विस्तार से समझाती हूँ उद्देश इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे स्वास्थ एवं रोग की अवधारना को समझना स्वास्थ एवं रोग स्वास्थ स्वास्थ को संपून शारीरिक, मानसिक और सामाजिक स्वस्थता की अवस्था के रूप में परिभाशित किया जाता है और मात्र रोग की अनुपस्थिती अथवा शारीरिक स्वस्थता ही स्वास्थ नहीं है रोग को शरीर या उसके किसी अंग की उस अवस्था के रूप में परिभाशित किया जाता है, जो सामान्य प्रकारियों को दुर्बल बनाता है, और यह विभिन चिन्हों एवं लक्षनों के द्वारा व्यक्त होता है स्वास्थिको प्रभावित करने वाले कारक स्वास्थिको प्रभावित करने वाले कारकों को व्यापक रूप से निम्ना नुसार समूहित कर सकते हैं अनुवन्शिक विकार वे अपर्याप्तताएं होती हैं जिसके साथ बच्चा जन्म लेता है वे अपर्याप्तताएं या विकार जिन्हें बच्चा अपने माता-पिता से वन्शानुगत रूप से प्राप्त करता है संक्रमन जीवानु, वाइरल, प्रोटोजोल, पंगल अथ्वा अन्य प्रकार के संक्रमन हो सकते हैं जीवन शैली भोजन और जल, अंतर ग्रहन व्यायाम और विश्राम पैटर्न अन्य अर्जित आदते अच्छा स्वास्थे बनाई रखने के लिए अनिवारे कारक कुछ महत्व पून कारक, जो अच्छा स्वास्थे पाने के लिए आवश्यक होते हैं, निम्न है संतुलित आहार, व्यक्तिगत स्वच्छता, नियमित व्यायाम, टीका करण या प्रतिरक्षण, अपशिष्टों का उपियुक्त निब्टान, रोग वाहक नियंत्रण, स्वच भोजन और जल संसाधनों का रखरखाव रोगों का वर्गी करण रोग को व्यापक रूप में निम्नानुसार वर्गी कृत किया जा सकता है संक्रामक रोग वे रोग जो एक व्यक्ति से दूसरे में आसानी से संचारित हो जाते हैं, संक्रामक रोग कहलाते हैं उदाहरन, AIDS असंक्रामक रोग असंक्रामक रोग वे रोग होते हैं, जो एक रोग जनक के कारण नहीं होते हैं और नहीं एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को हो सकते हैं उदाहरन, Cancer रोग जनक, रोग उत्पन करने वाले सूक्ष्मजीव रोग उत्पन करने वाले सूक्ष्मजीवों को रोग जनक कहते हैं उदाहरन के लिए, जीवानू, विशानू, कवक, प्रोटोजोवा, क्रमी, इत्यादी रोग जनक पोशी में प्रवेश करते हैं, स्वयम को पोशी के शरीर के अनुसार अनुकूलित करते हैं, बहुगुणित होते हैं सामान्य जीवन हेतु अनिवारे गतिविधियों में व्यवधान उत्पन करते हुए आकार की तथा प्रकार्यात्मक्षती पहुचाते हैं सामान्य मानव रोग कुछ अत्यंत सामान्य मानव रोग इस प्रकार हैं टाइफॉइड, नुमोनिया, सामान्य जुकाम, मलेरिया, अमीबता, एसकेरियसिस, श्लीपद, दाज संक्रमन टाइफॉइड, टाइफॉइड ज्वर, कारण यह सालमोनेला टाइफी रोग जनक जीवानु के द्वारा होता है छोटी आंत को संक्रमित करता है संचारन के प्रकार, संदूशित भोजन और जल के द्वारा जीवानु संचारित होता है अभिलक्षन निम्न सम्मिलित है लगातार उच्च ज्वर 102.2 डिग्री फैरनहाइट से 104 डिग्री फैरनहाइट कमजोरी आमाशय में पीडा कब्स सिर्दर्द भूख कम लगना जटिलताएं कुछ घटनाओं में संक्रमण के निम्न परिनाम हो सकते हैं आंत्र में छेद, मृत्यू, निदान टाइफोईट की पुष्टी विडाल परीक्षन के द्वारा की जाती है निमोनिया निमोनिया कारण यह स्ट्रेप्टो कॉकस निमोनी और हीमोफिल्स एंफ्लूेंजी नामग रोग जनक जीवानु के द्वारा होता है संचारण का स्वरू जीवानु निम्न प्रकार से संचारित होते हैं किसी संक्रमित व्यक्ति द्वारा छोड़े गए बिंदु को ड्रोप्लेट्स या एरोसॉल सास द्वारा अंदर लेने से संक्रमित व्यक्ति के बर्तन इस्तिमाल करने से क्रिया विधी की यांत्र की जीवानु प्फस लंग्स के वायु कोष्ट को संक्रमित करते हैं फलस्वरूप वायु कोष्टों में तरल भर जाता है जिसके कारण सास लेने में गंभीर समस्याइं पैदा होती हैं लक्षण निम्न शामिल हैं ज्वर, कंपकंपी, सिर्दर्ध, खासी, होट और हाथ की उंगलियों के नखूनों का रंग धूसर से लेकर नीला तक हो जाना सामान्य जुकाम कारण यह नासा विशानू यानी रायनो वायरस के द्वारा होता है संचारण का स्वरूप विशानू निम्न प्रकार से संचारित होते हैं संक्रमित व्यक्ति के खासने या छीकने से निकले बिंदुक या एरोसॉल जब सास लेने पर अंदर जाते हैं पैन, किताबों, माउस आधी जैसे संदूशत वस्तूओं का प्रयोग करने से प्रिया विधी की यांत्रिकी यह जीवानू नाक और श्वसन पत को संक्रमित करते हैं लेकिन फेफडों को नहीं लक्षण निम्न शामिल है नाक में जक्डन और आस्राव यानि बहना कंठदाह, स्वररूक्षता, खासी, सिर्दर्द, ठकावट यह अभिलक्षन प्राय तीन से साथ दिन तक रहते हैं मलेरिया कारण यह प्लाज्मोडियम, प्ले वाइवैक्स, प्ले मलेरियाई, प्ले पैलसीपेरम के द्वारा होता है संचारन का स्वरू संक्रमित मादा एनोफिलीज मच्छर के काटने से प्लास्मोडियम संचारित होता है क्रिया विधी की यांत्रिकी प्लास्मोडियम यकृत कोशिका में अपनी संख्या बढ़ाते हैं और फिर लाल रुधिर कणिकाओं के फटने के साथ ही एक हीमोजोईन पदार्थ निकलता है जो कमकपी और उच्जवर के लक्षनों के लिए उत्तरदाई है अभिलक्षन निम्नशामिल है प्रत्येक तीन से चार दिन के अंतरान से कमकपी और आने वाले उच्जवर थकावट अमीबता अतीबता या अमीबी अतिसार कारण यह अंत अमीबा हिस्टोलिटिका नामक प्रोटोजोवा पर जीवी के द्वारा होता है संचारण का स्वरूप यह प्लाज्मोडियम घरेलू मक्यों द्वारा संक्रमित व्यक्ति के मल से खाद्य और खाद्य पदार्थों तक संचारित होते हैं संदूशित खाद्य और पेजल का उपभोग करना संक्रमन के प्रमुक्सरोत हैं क्रिया विधी की यांत्र की यह पर जीवी संक्रमित व्यक्ति की बड़ी आंत को संक्रमित करते हैं अभिलक्षन निम्न शामिल हैं कोष्ट बद्धता कब्ज उदरिय पीडा और एंठन शलेश्मा और रक्त के ठक्के वाला मल एस के रिस्ता कारण यह गोल क्रमी एसकारिस के द्वारा होता है संचारण का स्वरूप यह परजीवी संदूशित जल सब्जियों फलों आधी के द्वारा संचारित होता है क्रिया विधी की यांत्र की यह परजीवी संक्रमित व्यक्ति की आंत को संक्रमित करता है अभिलक्षन निम्न शामिल हैं आंतरिक रक्त स्राव पेशी अपीडा ज्वर रक्तालप्ता आंत्र का अवरोध शलीपद या पाइलेरिया कारण यह पाइलेरियाई क्रमी वुचेरेरिया वू बैंक्रोफटाई और वू मैलाई के द्वारा होता है संचारण का स्वरूप यह परजीवी रोगवाहक मादा मच्छर के काटने से संचारित होता है क्रिया विधी की यांत्रिक रचना यह परजीवी अधुपाद की लसी का वाहिकाउं और जनन अंगों में धीरे धीरे विक्सित होता है अभिलक्षन निम्न शामिल है स्थाई सूजन के परिणाम स्वरूप पैरों का हाथी के पैरों के समान मोटा हो जाना जनन अंगों का विक्रित हो जाना दाद संक्रमन कारण यह माइक्रोस्पोरम, ट्राइकोफाइटॉन और एपिडर्मोफाइटॉन नामक कवकों के द्वारा होता है संचारण का स्वरूप यह कवक निम्न द्वारा संचारित होते हैं मिट्टी संक्रमित व्यक्तियों के तॉलिये, कंगे, कपडे के द्वारा क्रिया विधी की यांत्रिकी यह कवक त्वचा के वलनों में उश्मा और नमी की उपस्थिती में पनपता है अभिलक्षन निम्न शामिल है त्वचा नाखूनों और शिरो वल्क पर सूखी शलकी विशक्तिया इन विशक्तियों के चारों ओर तेज खुजली होना संक्रामक रोगों का निरोध एवं नियंत्रन संक्रामक रोगों के निवारण और रोक्थाम के लिए निम्न उपायों का पालन करना आवश्यक है पहला व्यक्तिगत स्वच्छता बनाई रखना शरीर को साफ रखना साफ पेजल और भोजन का उपभोग करना दूसरा, सार्वजनिक स्वच्छिता बनाए रखना अपशिष्ट पदार्थों और मल मूत्र उत्सर्जन का समुचित निप्टान जलाशेयों की समय समय पर सफाई और विसंक्रमन सार्वजनिक खान-पान प्रबंध में स्वच्छिता के मानक का पालन करना तीसरा, संक्रमित व्यक्तियों और उनके सामान के निकट संपर्क में आने से बचना संक्रामक रोगों का निरोध एवं नियंत्रण संक्रामक रोगों के निवारण और रोगथाम के लिए निम्न उपायों का पालन करना आवश्यक है चौथा, रोगवाहकों और उनके प्रजनन स्थलों का नियंत्रन या उन्हें खत्म कर देना पानी को जमा नहोने देना घरेलू शीतल यंत्रों यानी कूलर की नियमित सफाई मच्छर दानी का प्रयोग तालाबों में गम्बुजिया जैसी मच्छली आंटालना कीट नाशकों का नियमित अंतराल पर छिड़काव मच्छरों को अंदर घुसने से रोकने के लिए दर्वाजों और खिड़कियों पर जाली लगाना पाँचवा, टीके और प्रतिरक्षणी करण कारिक्रमों का उप्योग क्या आप जानते हैं, मनुष्य की लाल रुधिर कणिकाओं में मलेरिया पर जीवी द्वारा मुक्त किये जाने वाले हैमोजोईन का पता लगाने के लिए पैमठो सेकिंड लेजर का उप्योग किया जा सकता है उचित तरंग दैर्धिका उप्योग करते हुए हैमोजोईन का प्रकाशिक स्पंद उचसर्जित करने के लिए प्रेरित किया जा सकता है ये प्रकाशिक स्पंद आसपास के उतकों को नुकसान पहुचाए बिना परजीवी के डिने को नश्ट कर सकते हैं सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्षेप में दोहराएं स्वास्थे संपून शारीरिक, मानसिक और सामाजिक स्वस्थता की अवस्था है और मात्र रोग की अनुपस्थिती अत्वा शारीरिक स्वस्थता ही स्वास्थे नहीं है मनुष्यों को कश्ट पहुचाने वाले सबसे सामान्य रोगों में टाइफॉइड, निमोनिया, मलेरिया, सामान्य जुकाम आदी शामिल है इन बीमारियों की रोगधाम के निवारक और उपचारक उपाए निम्न है व्यक्तिगत और जन स्वच्छता बनाए रखना संक्रमित व्यक्तिओं और उनके सामान के निकट संपर्क में आने से बचना रोगवाहकों और उनके प्रजनन स्थलों का नियंत्रण ठीके और प्रतिरक्षणी करण कारक्रमों के उपियोग परिचय है नेहा तुमारी नाक को क्या हुआ आह मुझे जुखाम और खासी है मुझे लगता है कि तुम अकसर सामान ये जुखाम से पीडिद हो जाती हो हाँ लगभग हर दो महीने में जुखाम से पीडित किसी व्यक्ति की समीपता से मुझे तुरंट जुखाम हो जाता है यदि तुम्हें इतनी आसानी से संक्रमण हो जाता है तो इसका अर्थ है कि तुम्हारी प्रतिरक्षी क्षमता बहुत कमजोर है सच में तो मुझे क्या करना चाहिए तुम्हें ऐसा भोजन और दवाय लेनी चाहिए जो संक्रमणों से सामना करने के लिए तुम्हारी प्रतिरक्षी क्षमता बढ़ाने में मदद करें ठीक मैं तुम्हें समझाती हूँ कि प्रतिरक्षी क्षमता क्या होती है और यह संक्रमणों से कैसे लड़ती है उद्देश इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे साहज प्रतिरक्षा के रोधों की पहचान करना उपाचित प्रतिरक्षा की अवधारना को समझना सक्रिय एवं निश्क्रिय प्रतिरक्षा के बीच अंतर को समझना टीका करण एवं प्रतिरक्षणी करण की अवधारना को समझना एलरजी और स्वप प्रतिरक्षा को समझना मानव शरीर के प्रतिरक्षा तंत्र की पहचान करना प्रतिरक्षा प्रतिरक्षा क्या है? परपोशी की रोग कारक जीवों से लड़ने की समस्त क्षमता, जो उसे प्रतिरक्षी तंत्र के कारण मिली है, प्रतिरक्षा कहलाती है. प्रतिरक्षा के प्रकार प्रतिरक्षा दो प्रकार की होती है. सहज प्रतिरक्षा और उपार्चित प्रतिरक्षा सहज प्रतिरक्षा सहज प्रतिरक्षा वह प्रतिरक्षा होती है जो व्यक्ति की प्राकृतिक जैविक रचना के परिणाम स्वरूप प्राकृतिक रूप से उत्पन होती है सहज परतिरक्षा हमारे शरीर में बाह्यकारकों के प्रवेश के सामने विबhin अवरोध खड़े करने से हासिल होती है यह रोध इस प्रकार है शारीरिक रोध, कार्यकिय रोध, कोशिकिय रोध, साइटोकाइन रोध शारीरिक रोध यानि पिजिकल बैरियर इसके अंतरगर्थ त्वचा तथा श्वसन, जठरांत्र तथा जनन मूत्र को आस्तरित करने वाली अपिथिलियम का श्लेश्मा आलेप यानि म्यूकस कोटिंग सम्मिलित हैं काई की अरोध यानि पिजियोलोजिकल बैरियर इसके अंतरगर्थ निम्न आते हैं आमाशय में अम्ल, लार, आसू कोशकीय रोध, सेलिलर बैरियर इसके अंतरगर्थ निम्न आते हैं श्वेताणू, लिम्फोसाइट्स, ब्रिहत भक्षकाणू यानि मैक्रोफेज़ साइटोकाइन रोध इसके अंतरगर्थ इंटरफिरोन सम्मिलित हैं जोकी असंक्रमित कोशिकाओं को और आगे विशानू संक्रमन से पचाती हैं उपाजित प्रतिरक्षा उपाजित प्रतिरक्षा यह प्रतिरक्षा होती है जो रोग जनक के संपर्क में आने पर रोग प्रतिकारक यानि एंटी बॉडी के विकास द्वारा प्राप्त की जाती है जब हमारे शरीर का पहली बार किसी रोग जनक से सामना होता है तो एक निम्न तीवरता की प्राथमिक अनुक्रिया होती है हाला कि बाद में उसी रोग जनक से सामना होने पर बहुत ही उच्छ तीवरता की अनुक्रिया होती है यह अनुक्रियां विशेश प्रकार के लसिकाणू की सहायता से की जाती है B. लसिकाणू टील असिकाणू बील असिकाणू ये रोग जनुकों से लड़ने के लिए रक्त में प्रतिरक्षी यानी आंटी बोडीज नामक प्रोटीन का निर्माण करती है टील असिकाणू टील असिकाणों प्रतिरक्षियों यानि आंटी बोडीज के निर्माण में पील असिकाणों की सहायता करती है प्रतिरक्षी यानि आंटी बोडी प्रतिरक्षी बी कोशिकाओं की सतह पर वाय आकार के प्रोटीन होते हैं जो रोग जनक के प्रभाव का सामना करने के लिए रोग जनक उद्धीपन की अनुक्रिया में रक्त या लसिका में स्रावित होते हैं हमारे शरीर में विभिन्न प्रकार के प्रतिरक्षी होते हैं जैसे IgA, IgM, IgE, IgG इत्यादी प्रतिरक्षी की संगरचना प्रत्य एक प्रतिरक्षी अणू में चार पेप्टाइड श्रिंखलाए होती हैं लगु हलकी श्रिंखलाए, दीर्घ भारी श्रिंखलाए एक प्रतिरक्षी अणू H2L2 के रूप में दर्शाया जाता है प्रतिरक्षी अनुक्रियाओं के प्रकार हमारे शरीर में दो प्रकार की प्रतिरक्षा अनुक्रियाएं होती है तरल प्रतिरक्षा अनुक्रिया यह प्रतिरक्षा अनुक्रिया बी कोशिकाओं के द्वारा रक्त में प्रतिरक्षी के उत्पादन के द्वारा माध्धित की जाती है कोशिका माध्धित प्रतिरक्षा अनुक्रिया इस प्रकार की अनुक्रिया श्वेतानुओं प्रकृतिक भग्षक कोशिकाओं टी लसेकानुओं और साइटो काइन्स के सक्रियन द्वारा उत्पन्न की जाती है इस प्रकार की अनुक्रिया टील असे काणुमों द्वारा माध्यित की जाती है। उपार्जित प्रतिरक्षा के प्रकार उपार्जित प्रतिरक्षा दो प्रकार की होती है। के लिए दिये जाते हैं, तो यह निश्क्रिय प्रतिरक्षा कहलाती है। सक्रिय और निश्क्रिय प्रतिरक्षा के उदाहरण सक्रिय और निश्क्रिय प्रतिरक्षा को प्राकृतिक या कृत्रिम रूप में अजित किया जा सकता है। तीका करण तथा प्रतिरक्षी करण तीका क्या है? टीका करण, दुर्बली कृत या निश्क्रिय रोग जनक या रोग जनकों की संग्रचना के एक भाग का मिश्रण है जो रोग जनकों के विरुद्ध प्रतिरक्षी के उत्पादन को प्रेरित करता है लेकिन गंभीर संक्रमन उत्पन करने में या असमर्थ रहता है टीका करण, किसी विशिष्ट बीमारी को पुना होने से रोकने के लिए टीका लगाना टीका करण कहलाता है प्रतिरक्षी करण, प्रतिरक्षी करण टीकों के प्रयोग के द्वारा प्रतिरक्षा प्रणाली को प्रेरित करके सम्वेदन शील मरीज को संचारी रोग से सुरक्षित करने की एक प्रक्रिया है ठीका करण तथा प्रतिरक्षी करण ठीका करण और प्रतिरक्षी करण की प्रक्रिया में निम्न चरण सम्मिलित होते हैं रोग जनक या निश्क्रियत या दुर्बलिकृत रोग जनक के प्रतिजनी प्रोटीनों के विर्चन को शरीर में प्रवेश कराया जाता है परिणाम स्वरूप प्रतिजनों के विरोध रोग जनी कारकों को निश प्रभावी बनाने के लिए प्रतिरक्षी उत्पन्न किये जाते हैं साथ ही समृती B और T कोशिकाएं बनती हैं जो परिवर्ती प्रभावन होने पर रोग जनक को पहचान देती हैं और प्रतिरक्षी के भारी उत्पादन से उन्हें हरा देती हैं. इस प्रकार प्रतिरक्षा प्रणाली की स्मृती शरीर की किसी भी प्रकार के संक्रमन से रक्षा करती है. सक्रिय तथा निश्क्रिय प्रतिरक्षा सक्रिय प्रतिरक्षा किसी प्रतिजन की उपस्थिती या किसी संक्रामक रोग के संपर्क में आने पर अनुक्रिया के रूप में प्रतिरक्षियों के विकास के परिणाम स्वरूप प्रतिरक्षी करण, उदाहरण के लिए BCG का ठीका निश्क्रिय प्रतिरक्षा यदि एक व्यक्ति किनी घातक जीवानुओं से संक्रमित होता है, जिनमें शीग्र प्रतिरक्षा की आवशक्ता होती है, तो हमें सीधे ही प्रतिरक्षी या प्रति आविश देने की आवशक्ता होती है इस प्रकार का प्रतिरक्षी करण निश्क्रिय प्रतिरक्षन कहलाता है, उदाहरन टिटनेस प्रतियाविश Allergy पर्यावरण में मौजूद कुछ प्रतिजनों के प्रति प्रतिरक्षा तंत्र की अंतर रंजित अनुक्रिया Allergy कहलाती है इनके प्रति बनने वाली प्रतिरक्षियाँ IgE प्रकार की होती है Allergy ऐसे पदार्थ जो शरीर के लिए बाह होते हैं और एक Allergy क अभिक्रिया पैदा करते हैं, Allergy कहलाते है उदाहरन के लिए धूल में चिचडी, पराग, प्राणी, लगुशल्क, आदी Allergy के लक्षन छीटना, पनीली आखें, बहती नाख, सास लेने में कठनाई Allergy Allergy के कारण जब एक व्यक्ति किसी Allergen के संपर्क में आता है, तो IgE प्रतिरक्षी बनते हैं, जो स्वयम को मास्ट कोशिकाओं से जोड लेते हैं ऐसी मास्ट कोशिकाओं, Allergen के संपर्क में आने पर, Histamin तथा Serotonin जैसे रसायन निर्मोचित करती हैं, जिससे Allergy होती है Allergy का उपचार Antihistamin, Adrenaline और Steroids जैसी दवाओं के उपयोग द्वारा, Allergy के लक्षन कम किये जा सकते हैं स्वप्रतिरक्षा यह एक भ्रमित प्रतिरक्षी अनुक्रिया है, जिसमें हमारा शरीर अपने ही उतकों के विरुध प्रतिरक्षियों का निर्मान करने लगता है, जिससे अतिसमवेदी अनुक्रियाएं होती है स्वप्रतिरक्षा रोग शरीर की अपनी कोशिकाओं और उतकों के प्रती प्रतिरक्षा तंत्र की असामान्य क्रिया विधी के कारण होने वाली कोई बीमारी या क्षती स्वप्रतिरक्षा बीमारी कहलाती है उदाहरण के लिए माटाइड आर्थराइटिस लसिकाभ अंग वे अंग जहां लसिकाणूओं की उत्पत्ति और या परिपक्वन और प्रचुरोद भवन होता है लसिकाभ अंग कहलाते है लसिकाभ अंग के प्रकार लसिकाभ अंग दो प्रकार के होते है प्रात्मिक लसिकाभ अंग ये वे अंग होते हैं जहां अपरिपक्व लसिकाणू प्रतिजन समवेदी लसिकाणूओं में विभेदिध होते हैं प्राथमिक लसिकाभ अंग इस प्रकार हैं अस्थी मज्जा, थाइमस द्वितियक लसिकाभ अंग द्वितियक लसिकाभ अंग लसिकानुओं को प्रतिजन के साथ पारस परिक्रिया के स्थल प्रदान करते हैं, जो बाद में प्रचोर संख्या में उत्पन होकर प्रभावी कोशिकाईं बन जाते हैं। द्वितियक लसिकाभ अंग में निम्न सम्मिलित हैं। प्लीहा, लसीका ग्रंथियां, टॉंसिल, क्षुद्दांत्र के पेर पैच, परिशेशिका, लसिकाभ अंग, प्रात्मिक लसिकाभ अंग, ये टी लसिकाणूओं के परिवर्धन और परिपक्वन के लिए सूक्ष्म परियावरण उपलब्ध कराते हैं. अस्थी मज्जा, यह प्रमुख लसिकाभ अंग हैं. लसिकाणूओं समेच सभी रुधिर कोशिकाएं अस्थी मज्जा में उत्पन्न होती हैं. थाइमस, यह एक सपाली अंग है. यह रिदय के पास और उरोस्थी के नीचे स्थित है. जन्म के समय थाइमस काफी बड़ा होता है लेकिन बढ़ती उम्र के साथ आकार में घटता जाता है. लसिकाभ अंग त्वितियक लसिकाभ अंग यह सेन की आकरती का अंग है. इसमें लसिकाणू और भक्षकाणू होते हैं. यह रुधिर जनित सूक्ष्म जीवों को अवरुद्ध करके रुधिर निस्यंद के रूप में कारे करता है. लसिकागरंथिया यह श्लेश्म संबध लसिकाभ उतक यह मानव शरीर के लसिकाभ उतक का लाब पचास प्रतिशत है. यह प्रमुक पथों जैसे श्वसन, पाचन और जनन मूत्रपत के आस्तरों के भीतर्स थे. क्या आप जानते हैं? पॉली और्थराइटिस, मल्टिपल स्क्लेरोसिस, जारगन सिंड्रोम इत्यादी, स्वप्रतिरक्षा रोगों के उपचार हेतू, सुक्ष्म गोलियों या गुटिकाओं के रूप में डायालिकल फ्युमारेट का उप्योग साइक्लोस्पोरिन के संय योजन में किया जा सकता है. सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं. परपोशी की रोगकारक जीवों से लड़ने की समस्त क्षमता, जो उसे प्रतिरक्षी तंत्र के कारण मिली है, प्रतिरक्षा कहलाती है. प्रतिरक्षा दो प्रकार की होती है, सहज और उपारजित. सहज प्रतिरक्षा शारीरे कार्यकिय, कोशिकिय और साइटोकाइन रोध बनाती है. B और T लसिकानू शरीर को उपार्जित प्रतिरक्षा प्रदान करते हैं, यह सक्रिय या निश्क्रिय प्रतिरक्षा हो सकती है किसी विशिष्ट बीमारी को होने से रोकने के लिए ठीका लगाना ठीका करण कहलाता है पर्यावरण में मौझूद कुछ प्रतिजनों के प्रति-प्रतिरक्षा तंत्र की अतिरंजित अनुक्रिया अलर्जी कहलाती है शरीर की अपनी कोशिकाओं और उतकों के प्रती प्रतिरक्षा तंत्र की असामान्य क्रिया विधी के कारण होने वाली कोई बीमारी या क्षती, स्वप्रतिरक्षा बीमारी कहलाती है वे अंग जहां लसिकाणूओं की उत्पत्ति और या परिपक्वन और प्रचुरोद भवन होता है लसिकाभ अंग कहलाते हैं वे प्रात्मिक यानि अस्थी और थाइमस या द्वितियक जैसे प्लीहा लसी का ग्रंथिया आदी हो सकती है